Wake up, no sunlight, so cold, sleepless nights, so tired, my eyes fight, they just wanna close back up tight. Get up, hoodie on, hard work at the crack of dawn.
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो जी बड़े सारे सवालात आते हैं कि ठीक है जी, Germany आना भी बड़ा आसान है, Germany आना भी चाहिए, अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा हैं और उससे आपके एक्सपेंडिचर्स भी कवर हो जाते हैं। लेकिन भाई ये तो बताएं कि एक्सपेंडिचर्स होते कितने हैं। अगर हम एज अ student Germany में बैचलर्स या मास्टर्स करने आते हैं तो उसमें हमारे एक्सपेंडिचर्स कितने होंगे और हम उनको किस तरह कवर करेंगे। तो हमने सोचा कि आज इसी टॉपिक पर बात करते हैं कि अगर आप एज अ student यहाँ पर चाहे बैचलर्स करने आए चाहे यहाँ पर आप मास्टर्स करने आए तो आपके कितने खर्चे होते हैं, कौन से मेजर एक्सपेंसेस होते हैं, कौन से ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जो अनअवॉइडेबल हैं, कौन से ऐसे एक्सपेंसेस हैं जिनको आप कम कर सकते हैं, जिनको आप टेक केयर कर सकते हैं। तो चलें आज उसी टॉपिक पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो मेक श्योर करें कि चैनल को Subscribe करें और वीडियो के नीचे जो बेल का आइकन दिया गया है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जी सबसे पहला जो खर्चा होता है वो होता है आपके घर का रेंट का, और ये वो एक्सपेंस होता है जो आप बिल्कुल अनअवॉइडेबल है, जिसको आप अवॉइड कर ही नहीं सकते क्योंकि ऑब्वियसली सर छुपाने के लिए छत तो चाहिए। तो पहले हम इसी को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि यही वो खर्चा होता है जो तमाम खर्चों में से सबसे ज़्यादा खर्चा रेंट का ही होता है जब आप Germany में एज ए student आते हैं। और वो खर्चा कितना होता है वो डिपेंड करता है कि आप आते किस तरह की accommodation में, मतलब आप किस तरह की accommodation प्रीफर करते हैं। तो पहले तो उस accommodation को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि हम आज जैसे बात कर रहे हैं कि एज ए student अगर आप आते हैं तो एज ए student जब बंदा आता है तो वो ज़्यादातर जो 90% ऑफ the students हैं वो प्रेफर करते हैं कि वो स्टूडेंट हॉस्टल में रहें। और जो यहाँ पर Germany में जो स्टूडेंट हॉस्टल्स होते हैं वो बड़े सब्सिडाइज रेट्स के ऊपर आपको accommodation प्रोवाइड करते हैं और वहाँ पर इतने ज़्यादा रेंट्स नहीं होते जितने प्राइवेट accommodation में होते हैं। तो पहले हम इसी को डिस्कस कर लेते हैं कि जी अगर आप स्टूडेंट हॉस्टल में आके accommodation लेते हैं तो उसके कितने रेंट होते हैं। अब वो डिपेंड करता है, वो वेरी करता है सिटी टू सिटी। अगर आप बड़े शहरों में जाएंगे तो वहाँ पर थोड़ा सा रेंट ज़्यादा होगा स्टूडेंट हॉस्टल्स का, और जिस तरह आप छोटे शहरों में आते जाएंगे उस तरह छोटे शहरों में आपका स्टूडेंट हॉस्टल्स की जो रेंट्स होते हैं वो कम होंगे। लेट्स से म्यूनिख हो गया, हैमबर्ग हो गया, फ्रैंकफर्ट हो गया, बर्लिन हो गया, स्टुटगार्ट, ये थोड़े से आ जाते हैं बड़े सिटीज़ के अंदर। तो अगर आप इन शहरों में आते हैं तो आप रख लें कि आपका जो स्टूडेंट जो हॉस्टल में जो आपको accommodation मिलेगी उसका जो रेंट होगा वो होगा in between 300 euros to 450 euros max. इसी तरह अब अगर आप छोटे शहरों में जाते हैं तो छोटे शहरों में आप 50 यूरोज़ या 100 यूरोज़ का डिफरेंस रख लें कि वहाँ पर आपको इससे कम में मिल सकते हैं। तो ये तो हो गई स्टूडेंट accommodation इन हॉस्टल्स के अंदर जो यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जाता है। अब इसका ड्रॉबैक एक ये होता है क्योंकि Germany में डिमांड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि फ्री स्टडी है पूरी दुनिया को पता है और पूरी दुनिया से स्टूडेंट्स आ रहे होते हैं Germany में फ्री स्टडी को avail करने के लिए।
तो इसी तरह स्टूडेंट ज़्यादा होते हैं और यहाँ पे जो स्टूडेंट हॉस्टल्स हैं उनकी डिमांड भी ज़्यादा होती है। और बड़े शहरों में तो ऐसा भी होता है कि स्टूडेंट हॉस्टल्स में जो वेटिंग लिस्ट होती है, मतलब मैं अगर अभी इस साल यहाँ पर आ रहा हूँ तो मैं मुझे पता चलेगा भाई 18 मंथ्स तक जो है ना वो एप्लीकेशन आएगी और 18 मंथ्स की वेटिंग लिस्ट है, और कुछ कुछ शहरों में तो 24 मंथ्स की भी वेटिंग लिस्ट होती है। तो जितना बड़ा शहर होगा, जैसा बर्लिन, हैमबर्ग, म्यूनिक, इस तरह के जो भी शहर होंगे उसमें स्टूडेंट हॉस्टल्स के लिए स्टूडेंट्स की जो वेटिंग होगी accommodation के लिए वो उतनी ही ज़्यादा होगी। फिर क्या करना पड़ता है स्टूडेंट्स को? फिर स्टूडेंट्स को ये करना पड़ता है कि आपको प्राइवेट accommodation में जाना पड़ता है। अगेन प्राइवेट accommodation भी देन वेरी कि आप बड़े शहर में प्राइवेट accommodation सर्च कर रहे हैं या छोटे शहर में सर्च कर रहे हैं। लेट्स से म्यूनिख की अगर हम बात कर लें तो म्यूनिख में अगर आप प्राइवेट accommodation सर्च कर रहे हैं और आपको चाहिए कि भाई एक फ़्लैट हो, उसमें दो तीन रूम्स हों और उसमें से एक रूम आपको चाहिए, तो वो डिपेंड वो वेरी करेगा लेट से आपको 600 टू 800 यूरोज़ आई थिंक इतने के अंदर आपको एक रूम मिलेगा, और वो भी एक अपार्टमेंट के अंदर दो तीन या चार रूम्स होंगे और उसमें से एक रूम आपके लिए मुख्तस होगा और उसमें आपका किचन और बाथरूम एंड वॉशरूम्स ये शेयर्ड होंगे। अब अब बात कर लेते हैं कि अगर आपको पूरा अपार्टमेंट ही चाहिए म्यूनिख जैसे शहर में अगर हम बात करें तो उसमें आपका जो रेंट आएगा वो आएगा at least I think nine hundred euro से लेके ट्वेल्व हंड्रेड या थर्टीन हंड्रेड यूरोज़ तक, जो कि स्टूडेंट्स बहुत कम इस ऑप्शन के लिए जाते हैं क्योंकि ये बहुत expensive है। किसी स्टूडेंट के पास इतने पैसे नहीं होते जो Germany आ रहा है फ्री स्टडी avail करने के लिए कि वो 900 या 1000 या 1200 1300 यूरोज़ पे करे सिर्फ रेंट की मद में Germany में आकर। तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स या तो स्टूडेंट हॉस्टल्स को प्रेफर करते हैं या फिर प्राइवेट accommodation में वो वन रूम जो शेयर्ड होता है, मतलब ए, एक ऐसा अपार्टमेंट प्रेफर करते हैं जिसमें दो तीन रूम हो और वो एक रूम उनके पास हो, तो वो उनको इतना ही रेंट पड़ता है और जो थोड़ा सा रीज़नेबल होता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो का कंप्लीट वर्जन हमारे Youtube Channel पर मौजूद है, जिसका लिंक कमेंट या डिस्क्रिप्शन सेक्शन में शेयर कर दिया गया है। इस लिंक पर जाकर आप इस वीडियो के कंप्लीट वर्जन को एंजॉय कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, Subscribe, शेयर करना मत भूलिएगा। और वीडियो अगर अच्छी ना लगे तो अपनी फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।